नमस्कार, आप देख रहे हैं news gunjan. जैसे कि खूंटी जिले की तमाम छोटी बड़ी खबरें मैं आप तक पहुंचाते रहता हूं। इसी क्रम में मैं आज खूंटी जिले के एक अनीगाड़ा गांव, जहां लेमन ग्रास लगाया जा लगाया गया और लेमन ग्रास का प्लांट जिससे कि तेल भी निकाला जाता है, इस विषय पर आज हम बात करेंगे एक समाज सेवक अजय शर्मा जी से, जो कि इस प्लांट में इस प्लांट को स्थापित करने में और खूंटी ज़िले में कई जगहों पर ऐसे प्लांट लगाया गया जिनमें कि उनका बहुत बड़ा योगदान है। तो चलिए बात करते हैं अजय भैया से। आइए अजय भैया, चलिए आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमको कुछ जानकारी चाहिए था प्लांट के बारे में।
ऐसा है कि लेमन ग्रास एक की खेती यहाँ काफ़ी पहले से होती थी, लेकिन पहले जिस प्रजाति का लेमन ग्रास लगाया गया था बगमा में, पेलौल में, इन इलाकों में, वो अच्छी प्रजाति नहीं थी, उससे तेल कम निकलता था। और लगातार लेमन ग्रास की प्रजाति को विकसित करने में लखनऊ में स्थित सीमैप के द्वारा लगातार काम किया जा रहा है। वहाँ से एक प्रजाति विकसित हुआ जो जिसको कृष्णा वैरायटी कहते हैं। कृष्णा वैरायटी का लेमन ग्रास काफ़ी अच्छा होता है और खूंटी ज़िले में लखनऊ से ला करके और उस प्लांट को खूंटी में और रांची ज़िले के तुंजू में नामकुम ब्लॉक के उस प्लांट को डेवलप किया गया। तो लेमन ग्रास का जो कृष्णा प्रजाति के पौधे हैं उससे तेल अच्छा निकलने लगा। हम लोगों ने देखा कि एक एकड़ एक एकड़ में अगर खेती होती है तो एवरेज किसान को साल में एक लाख रुपए का बिना मुनाफा होता है। इसमें एक अच्छी बात यह है कि इसकी खेती अपने खूंटी ज़िले में ऐसे भूमि पर होती है जो एक तरह से जिसको यहाँ मरचा कहा जाता है, बंजर टाइप की भूमि जिसमें कोई खेती नहीं होती है, वैसे ज़मीन का उपयोग इस खेती के लिए किया जाने लगा। और इसमें बहुत ज़्यादा सिंचाई की ज़रूरत नहीं होती है और मुनाफा अच्छा होता है। अगर बरसात के दिनों में लगा दिया जाए तो फिर पटवन की ज़रूरत नहीं है। और एक बड़ी समस्या होती है कि मवेशियों से फसलों को बचाना, तो ये एक ऐसा फसल है जिसको मवेशी खाते ही नहीं हैं, क्योंकि इसमें तेल का अंश होता है, नींबू तेल का अंश होता है, इसलिए ये मवेशियों से भी सुरक्षित है। और इसको लेकर के लोगों में रुझान आने लगा। हम लोगों ने जो परीक्षण किया, जो शुरुआती दौर में लगाया, आ, कुछ ट्रेनिंग वगैरह अरेंज करके, तो ये देखा गया कि अगर हम लोग एक क्विंटल लेमन ग्रास से तेल निकालते हैं तो लगभग 800 ml से एक लीटर तेल तक निकलता है, जिसका अभी बाज़ार मूल्य चौदह से सोलह सौ रुपया किलो है। तो अगर हम लोग देखें तो घास जो है, एक क्विंटल घास से अगर किसान को चौदह सौ रुपया मिलता है तो एक किलो घास उसका चौदह रुपये का हुआ। अगर उसमें खर्चा हम सात रुपये भी बात कर दें तो बेकार और बंजर पड़े ज़मीन का इस्तेमाल करके सात रुपये प्रति किलो किसान को मुनाफा हो रहा है। और इसके लिए जिला प्रशासन, खूंटी जिला प्रशासन का काफ़ी बड़ा योगदान रहा है। आकांक्षी जिला योजना के तहत जिला प्रशासन ने खूंटी ज़िले में अब तक लगभग चार पाँच सौ एकड़ में लेमन ग्रास की खेती कराया गया है, जिसमें कुछ खेती जेएसएलपीएस के द्वारा और कुछ सेवा वेलफेयर सोसाइटी संस्था के द्वारा कराया जा रहा है। जिला प्रशासन के साथ समन्वय स्थापित करके सबसे पहले ये बता दें कि ये जो प्लांट लगा हुआ है, ये प्लांट यहाँ के ग्रामीण विकास मंत्री जो थे नीलकंठ सिंह मुंडा, जो अभी विधायक हैं, उनके प्रयास से ये प्लांट लगा था और लेमन ग्रास की खेती शुरू हुई थी, जिसको देख करके हम लोगों ने भी बाद में प्रेरणा लिया। और आज उसके बाद जिला प्रशासन के द्वारा आकांक्षी जिला योजना से मुरहू के सुरुंदा गांव में एक बहुत बड़ा प्लांट लगाया गया, जिसमें एक टन घास से महज साढ़े चार घंटे में तेल निकाला जा सकता है। दिन भर में 24 घंटे में अगर कहें तो तीन से चार राउंड चलाया जा सकता है और 40 से 50 लीटर तेल पर डे निकाला जा सकता है। उस प्लांट का अभी संचालन हो रहा है, शुरुआती दौर है, नया चीज़ है, तो गांव के लोग को थोड़ा सा एक्सपीरियंस गेन करने में समय लग रहा है, लेकिन वो प्लांट चल रहा है और वहाँ से तेल निकाला जा रहा है। जहाँ तक लोगों में भ्रांतियाँ था कि तेल बिकेगा कहाँ, तो ये बता दें कि यहाँ आज खूंटी ज़िले में तेल का इतना ज़्यादा डिमांड है। वहाँ लगभग सत्तर अस्सी लीटर तेल अभी सुरुंदा में निकला था, वो वहाँ से बायर आकर के खुद खरीद के ले गए और साढ़े चौदह सौ रुपये किलो के हिसाब से वहाँ पर तेल पहली बार बेचा गया और अभी लोग सोलह सौ रुपये किलो के हिसाब से तेल खरीदने के लिए तैयार हैं। इसीलिए यहाँ इसकी मार्केट की कमी नहीं है। जो भी बायर चाहता है वो एक टन तेल का डिमांड करता है, लेकिन अभी उतना उत्पादन खूंटी में नहीं हो पा रहा। हम लोग इस कोशिश में लगे हैं कि इसकी खेती के साथ साथ तेल के उत्पादन को बढ़ाएं। अभी डीसी साहब ने कहा है कि एक प्लांट और खूंटी में जल्द लगाया जाएगा। अभी तक सुरुंदा के अलावा यहाँ एक प्लांट है, इसके अलावा कपरिया गांव में एक प्लांट निजी स्तर पर लगाया गया है। तो खूंटी में कुल तीन प्लांट काम कर रहे हैं और खूंटी ज़िले से सटे नामकुम ब्लॉक के तुंजू में एक प्लांट काम कर रहा है। इस तरह से यहाँ तेल निकाला जा रहा है। किसी भी चीज़ की शुरुआत होती है तो धीरे धीरे होती है, चाहे गेंदा फूल की बात करें या तरबूज की बात करें, सब खेती इसी तरह से शुरू हुआ है।
और उम्मीद है कि आने वाले दिनों में गांव में जितने बेकार पड़े ज़मीन है उस पर किसान लेमन ग्रास की खेती करेंगे और गांव-गांव में प्लांट लगेगा और एक गांव का आदमी पंद्रह से बीस हज़ार रुपया, पच्चीस हज़ार रुपया महीना इनकम लेमन ग्रास से कर सके। इससे गांव के अर्थव्यवस्था में सुधार आएगा, लोगों के जीवन स्तर में सुधार आएगा और खूंटी ज़िला आगे बढ़ेगा। इसी लक्ष्य को लेकर के हम लोग लेमन ग्रास की खेती को बढ़ावा देने और इसके, इससे इसका आसवन करके तेल निकालने और इसको बाज़ार उपलब्ध कराने में लगे हुए हैं।
इस प्रकार से लोगों को रोज़गार भी आप उपलब्ध करवा रहे हैं।
बिल्कुल, घर में रोज़गार है। यहाँ हजारों हजार एकड़ ऐसे ज़मीन पड़े हुए खूंटी ज़िले में जिसका कोई उपयोग नहीं होता है। हम लोग आदिवासियों ने के पूर्वजों ने कहा है, आदिवासियों के जीने का आधार जंग, जल जंगल ज़मीन है। तो ज़मीन जीने का आधार है और ज़मीन बंजर पड़ा है तो खुशी कहाँ से देगा। इसीलिए हम लोग उस ज़मीन में एक हरियाली बिखेर करके और गांव के लोगों को रास्ता दिखा के हरियाली बिखेर के और वहाँ से उनकी आर्थिक स्थिति को सुदृढ़ करने का प्रयास कर रहे हैं। और ये लोग स्वीकार रहे हैं इसको। गांव-गांव में किसान खुद से खेती कर रहे हैं। इतना तक कि यहाँ कोजड़ों गांव में एक चाड़ा मुंडा जो किसान है उन्होंने तो अपना आसवन केंद्र बना लिया। तो यहाँ मेहनतियों की कमी नहीं है, मेहनत कर रहे हैं लोग, लोगों को इनकम आना शुरू हुआ है। बहुत जल्दी ये गेम चेंजिंग प्लान खूंटी ज़िले के लिए होगा और खूंटी ज़िला भारत के मानचित्र में लेमन ग्रास के लिए जाना जाएगा।
इसका मतलब ये कि लोगों में इस लेमन ग्रास के खेती के प्रति रुझान दिखने लगी है।
काफ़ी रुझान दिखने लगा है। हम लोग जिस इलाके की बात करें, हम लोग अगर उग्रवाद प्रभावित क्षेत्र बकसपुर पंचायत की बात करें तो वहाँ भी 20 से 25 एकड़ में अभी लेमन ग्रास की खेती हुई है। हम लोग घोर नक्सल प्रभावित इलाका अगर चलकद और कुलबुरू और कोचांग की बात करें तो वहाँ के किसान भी आज लेमन ग्रास की खेती कर रहे हैं। हम लोग का प्रयास है कि सुदूरवर्ती इलाके जहाँ ग्रामीणों की स्थिति अच्छी नहीं है, जंगलों में जा कर के हम लोग मेहनत करके लोगों को समझा के और लेमन ग्रास की खेती कराने की कोशिश में जुड़े हुए हैं, जिससे इसका संक्रमण और इलाकों में है। आज ही अड़की प्रखंड के बिरबांकी इलाके के कुछ लोग ऐसे ही खेती बाड़ी का हाल जानने के लिए आज खूंटी ज़िले के विभिन्न स्थानों पर भ्रमण कर रहे हैं। इस क्रम में वो लोग लेमन ग्रास की खेती को और उसके आसवन इकाई को भी देखेंगे।
तो चलिए एक बार हम लोग मशीन में भी देख लेते हैं कि इससे तेल कैसे और किधर से निकलता है। आइए।
तो चलिए अब इनसे जानते हैं कि आखिर इस मशीन से लेमन ग्रास से तेल कैसे निकाला जाता है, तो बता दीजिए ज़रा इसके बारे में विस्तार से।
देखिए, तेल निकालने की जहाँ तक बात है, हम लोग ग्राम सभा में एक बात कहते हैं कि आदिवासियों से बड़ा डॉक्टर, इंजीनियर और साइंटिस्ट इस दुनिया में पैदा नहीं हुआ। तो जो तेल निकालने का विधि हर गांव का आदमी जानता है, ये थोड़ा आ, हंसने जैसा बात होगा, लेकिन ये सही है कि जिस तरह से चुलाई महुआ का चुलाई शराब निकाला जाता है, ठीक वही पद्धति है इस लेमन ग्रास से तेल निकालने का।
अच्छा।
होता क्या है कि ये जो टैंक है इसका निचले हिस्से में एक जाली होता है, जाली के नीचे पानी होता है, तो ये नीचे चूल्हा है, तो चूल्हा में जब लकड़ी और ये घास जलाया जाता है तो उस पानी से एक स्टीम तैयार होता है और वो स्टीम फिर ऊपर जाता है और तेल और पानी एक साथ गिरता है, जैसे चुलाई दारू आता है महुआ से, ठीक उसी पद्धति से।
हम्म, हम्म।
तो ये थोड़ा टेक्नोलॉजी को हाई कर दिया गया है, है वही चीज़ है ना।
अच्छा।
तो इसको आसन विधि कहते हैं। तो इससे तेल और पानी एक साथ, नीचे एक कंटेनर है, उस कंटेनर में पानी भारी होता है और नीचे चला जाता है, तेल ऊपर रहता है, आसानी से चला जा आता है।
अच्छा।
ये बिल्कुल सहज प्रक्रिया है। इसको गांव के लोग अभी महुआ दारू की तरह भी डेगची में निकाल चुके हैं तेल, है ना।
हम्म,
तो ये बहुत आसान है और इसमें अभी सरकार, केंद्र सरकार या राज्य सरकार कहें, जिला प्रशासन कहें, है ना, और जेएसएलपीएस का भी इसमें बड़ा योगदान है। जेएसएलपीएस के द्वारा भी ये लेमन ग्रास की खेती को बढ़ावा जा, दिया जा रहा है, प्रशिक्षण दिया जा रहा है लोगों को। तो ये बहुत इजी है।
अच्छा। तो अभी आप पूरा प्रक्रिया भी जान लिए इनसे, तो और भी इनसे मिलेंगे और इस विषय पर बातचीत करेंगे। देखते रहिए खूंटी जिले की तमाम छोटी बड़ी खबरें news gunjan पर।